हेलो एंड welcome दोस्तों, Lakhaipurtv पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बता रहा हूँ पॉपुलर आयुर्वेदिक दवा दशमूलारिष्ट के फायदे और इस्तेमाल के बारे में। पर उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए स्वस्थ रहने और बीमारियों को दूर करने के लिए आयुर्वेदिक फार्मूले, दवाओं की जानकारी और मुफ्त सलाह देते हैं। दशमूलारिष्ट आयुर्वेद की एक बहुत ही जानी मानी दवा है जो dashmool के साथ दूसरी बहुत सारी जड़ी बूटियों के मिश्रण से बनाई जाती है। दशमूलारिष्ट का इस्तेमाल औरतों में डिलीवरी के बाद किया जाता है और इसी के लिए यह ज़्यादा पॉपुलर भी है। डिलीवरी के बाद महिलाओं को इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, इससे बढ़िया कोई दूसरी दवा नहीं है। स्त्रियों के सूतिका रोग और पोस्ट डिलीवरी के लिए यह एक बेहतरीन दवा और टॉनिक है। इसके इस्तेमाल से डिलीवरी के बाद महिलाओं के शरीर में होने वाली कमी को पूरा करने में मदद मिलती है। पोस्ट डिलीवरी की कमजोरी को दूर करता है, गर्भाशय को नॉर्मल करता है, डिलीवरी के बाद स्त्री के दूध की मात्रा को बढ़ाता है। महिलाओं की पोस्ट डिलीवरी के अलावा इसका इस्तेमाल टॉनिक की तरह और कई तरह की बीमारियों के इलाज के लिए भी किया जाता है। यह खासकर वात रोगों और कफ रोगों की एक दिव्य दवा है। dashmool वात रोगों की सबसे अच्छी दवा है। यह सूजन को कम करता है और शरीर का पोषण करता है। वात रोग वे रोग हैं जो वात दोष के कारण होते हैं, जैसे कि जोड़ों का दर्द, गठिया, सूजन, ऐंठन, हिचकी, पीठ की जकड़न, थकावट, रुचता इत्यादि। दशमूलारिष्ट सब प्रकार की वात व्याधियों में लाभकारी है। कफजन्य रोग वे रोग होते हैं जिनके होने का कारण कफ होता है, जैसे कि बुखार, खांसी, गैस, उल्टी, भूख की कमी, भारीपन, जोड़ों की कमजोरी, अधिक बलगम बनना।
इसके अलावा दशमूलारिष्ट का इस्तेमाल दूसरी बीमारियों में भी होता है, जैसे कमजोरी, थकावट, अपच, भूख न लगना, ग्रहणी, उल्टी, पेट के रोग, कफ, अस्थमा, प्रमेह, पेशाब रुकना, पेशाब ज़्यादा आना, पेशाब में क्रिस्टल आना, पथरी, वीर्य विकार, धातु क्षय, जॉन्डिस, अनीमिया वगैरह। अब जानते हैं दशमूलारिष्ट का डोज और इस्तेमाल करने का तरीका। 15 से 30 मिलीलीटर तक आधा कप पानी में मिलाकर दिन में 2 बार खाना खाने के बाद लेना चाहिए। दशमूलारिष्ट का इस्तेमाल लगातार कई महीनों तक किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरी तरह सुरक्षित आयुर्वेदिक दवा है। दशमूलारिष्ट आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर में मिल जाता है, इसे कई सारी कंपनियां बनाती हैं। तो दोस्तों, ये थे दशमूलारिष्ट के फ़ायदे और इस्तेमाल। इसी तरह की दूसरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए नई अपडेट पाने के लिए और बीमारियों को दूर करने के आयुर्वेदिक फार्मूले और घरेलू नुस्खे जानने के लिए। आज की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा ले सकें। आपका एक शेयर किसी को भी बीमारी से मुक्ति पाने में मदद कर सकता है। आज की इस जानकारी को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर पढ़ सकते हैं। जो मैंने आज बताया है इसके बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से हमसे पूछिए। आपके सवाल, आपकी राय और सुझाव का स्वागत है। आप स्वस्थ रहें, यही हमारी कामना है। धन्यवाद।